असलाम लेकूम, वेल्कम बेक टो मैं चैनल, आज हम सीख रहे हैं बेबी बूटीज बनाना, मैंने आपको आल्रेडी सोल बनाना बता दिया था, तो आज हम बनाएंगे बेबी बूटीज, ठीक है, उसके लिए में ये चीज़े जुरुड़त है, थ्री प्लाइवोल में यूज कर रही हूँ, यह साइज है, ठीटू लेके, ठीटू, शिक्स मंत के बेबी के लिए, ठीक है, इसके लिए मुझे बनाने है, ठीटीन चेंज, ठीक है, ठीटीन चेंज बना लेंगे सबसे पहले, ऑट र्गल, टू, डू, थ्री, फोर, फाइव, ख जीक्स, ग्रम, प्हांड, शिक्स, सेवीं, एच, नाइन, अलेवन, ट्लाइन, त्रीटीन, टू को स्किप कर देंगे और ठीड वहली चेंज अनदर थृट वहली फ्री बना लेंगे, फर्स्ट वहले टू चेंज बने स्क स्किप कर दिये ठीक है आई होप आप लोगों को प्लेयर ली नजर आ रहा हूं कि यह देखें ठीक है यह टू वले चेंड स्किप कर दिया आपने और थर्ड चेंड के दर जाके थ्री डिबू कुरेशियास बना ले ने यह बेबी बुटी का सोल आलरेडी मैं अपनी चैनल पर के लिडियो अपरोड कर चुक्या हो आप आहां से जाके भी देख सकते हैं कि इक पाकी सब के अंदर एक नोड को फेरेश करते हूं और पिल्कुल एंड पहलान Memory चेंड के अंदर हमने 6 double crs एक साथ करने हैं एक ही चेंड के अंदर 6 double crs करने हैं तीन right side वाले होंगे और तीन left side वाले होंगे क्योंकि हमने अपना work जो है वापिस मोड़ना है दूसरे तरफ ठीक है यह हम दो आ गए है एंड वाले चेंड में ठीक है यहां पर आगे हमने 6 double crs बनाने एक ही चेंड में जो एंड वाले चेंड होगा उसके अंदर जाके हमने 6 double crs बना लेने हैं अब इसी तरह से जैसे हमने उसी चाइट पर बना के लाया था ना इस तरह से हम इस तरह से इस साइट पर बना लाए था साइट से बना के बिल्कुल फरस्ट पर जहां से हमने स्टार्ट कीः ता हम अहां तक ले जाएंगे सब के अंदर एक एक double crs बनाते हुए one one । equalτικrieोप बनाते हुए मिल्कुल एंड पर चले जाएंगे जहहां से हमने स्टार्ट किया था कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो क मैं I जी तो यह मैं बिल्कुल एंड वाले में आ गई हूँ जो एक्षरी जो हमारा फस्ट वाला था जहां से हमने काम स्टार्ट किया था यहां पर भी आकर मैंने थ्री डवर गुरेशियास बना लेने और इसको स्लिप स्टिच कर की मदद से हम बंद कर देंगे और हमारा नेक्स ड जाट उचाएगा पर जाएगा जी तो अब इस राउंड के अंदर हमने क्या करना है चैन वन किया और पहले वाले चैन के अंदर टू हाफ डबल कुरेशियास करने हैं दूसरे चैन के अंदर भी हमने टू हाफ डबल कुरेशियास करने हैं ऐसे और तीसरे चैन के अंदर भी हमने 2 half double craties करने हैं यह एक के अंदर 2 half double craties हमने करने यह देखें 3 के अंदर हमने 2 half double craties किये तो यह total में पस 6 आगे अब इसके बाद 4 chains के अंदर अगली 4 chains के अंदर हम half double craties बनाएंगे 1 2 3 and यह 4 ठीक है अब यह 4 half double craties हमार पस बन गे अब हम next जो चार chain है next 4 chains जो हैं उसके अंदर जाके हमने 4 half 4 full double craties जाने यह उनकर सिर्फ double craties चार दफा हमने बना लेने हैं अगली 4 chains के अंदर ठीक है यह देखें इस तरह से यह देखें पहले 4 half double craties बनाएं अब 4 double craties बना लिए अब अगली 8 chains के अंदर हमने 2 double craties बनाने सब के अंदर ठीक है 8 chains के अंदर 2 double craties बनाते वे हम बिलकुल दूसरी साइड पर चल जाएंगे और फिर उसी चीज को repeat करेंगे 4 double craties बनाएंगे फिर 4 half double craties बनाएंगे और फिर आगे 3 chains के अंदर 2 to half double craties बनाएंगे तो यह हमारा पूरा baby soul यह हमने टोटल 8 chains के अंदर 2 to half double craties बनाने इच के अंदर ठीक है तो यह मैं अपस टोटल 16 stitches हो जाएंगे जी तो यह देखें यह वाला 16 वाला complete हो गया I mean 8 chains वाला जिसमें हमने टोटो किया थे तो यह 16 हमार पस आगे है ठीक है अब हम repeat करेंगे उसी चीज़ को 4 half double craties बनाएंगे अगली 4 chains के अंदर उसके बाद अगली 4 chains के अंदर हम 4 half double craties बनाएंगे और उसके बाद हमारा पस 3 chains बच जाएंगे उसके अंदर हमने तीनों के अंदर 2 half double craties बनाएंगे इतना सा तो इतना सा इतनी सी वीडियो जो है इतना सोल की प्रॉपर वीडियो मैंने अपने चैनल के अपलोड की वी आप वहां से जाकर देख लेएंगे वह जदा इजी मतलब के वो ना जदा अच्छा तरीकी से उसमें मैंने explain किया हुआ है यह बस बूटी मैंने आगए आगए आपको explain करने किसी सॉल के अपर हम बूटी को कैसे बना सकते हैं ठीक है फोर बन गए अब बाकी त्री के अंदर रहना है नहीं हर स्टिच के अंदर टू टू हाफ डबल क्रेशिया जबना लेने हैं और यह मारा सॉल कंप्लीट हो जाएगा जी तो भी हम इसको स्लिप स्टिच कर लेंगे यहां पर बन करतेंगे और हमारा थर्ट रूंड अब स्टार्ट हो जाएगा जो यह तो सोल बन गया हमारा अब हम बेबी बूटी के लिए में फर्दर आगी क्या स्टेप्स लेने अब हम क्या करेंगे के चेन बन करके हाफ डबल कुरेशिया बनाएंगे हर बैक चेन के अंदर ठीक है जो भी हमारी बैक लूप हमें नजर आ रहे होगी उसके अंदर हमने सिर्फ बनाना है पूरी फुल चेन के अंदर नहीं बनाना सिर्फ बैक लूप के अंदर हमने हाफ डबल कुरेशिया बना यह बैक लूब सिफ बैक लूप के убийी अ यह बना लिया मैघ लूप के या जाकर भ बना लिए और इसी तरह कि से इह से फोरा यविल राउंड कम्पेइट कर लेंगे आपको अगर चाही से नजर आ रहा हूं यह देखें जूम करते हूं तो रहसा तक यह देखें यह वाला हमारा बैक लूप होता है ठीक है बैक लूप में से हमें बना लिया हाफ डबल कुरिशिया और इसी तरह से यह में पुरा रॉप कंप्रीट करके तो आगे आपको डिस्क करते हूं कि क्या करना है कि यह मेरा पूरा फुल बन गया है और यहां पर मैंने स्लिप स्टिच का लिया यह एक रॉंड हमारा कंप्रीट हो गया यह देखें आटोमेटिक लिए उपर की तर्फ थोड़ा टर्न करके ना हमारा शूर्स का सोल यह देखें ठीक है यह देखें जोंने यह वाला हाफ कि अब हमने यह वाला मोस्ट इंपोर्टेंट जो है वह रॉंड होगा हमने थर्टीन कर लेने हैं हाफ डबल कुरिश्याज थर्टीन हाफ डबल कुरिश्याज कर लेंगे ड्र खर्टीन प्रटीन इंप्रें कर लेंगे जो एंगे टी आएंगे बाफ ट्रेंगे आएंगे तो रिचैनल कर लेंगे जोंता वेंगे टीक है। एट, नाइन, टन, एलेवन, ट्वाफ और थर्टीन, थर्टीन हाव डूप प्रश्या करके हमने, यह दे कि थर्टीन पूरे होगे हमार पास, हम एट, नाइन, टन, टन, ने, टन, लेवन, ट्वाफ और थर्टीन, उसके बाद हमने, टू डब्ल कुरेश्या को डिक्रीज करना है, यह दे कि-टिछी स को अब्ल कुरेश्या के साथ, वन डिक्रीज, हम एसे करेंगे तूसरी साइट से भी इसको कौंट कर लेगे। थर्टी ते यहां पर बनाए है तिए से भी हम हमें से काउंट कर लिए 13 पर माँ पर आपना स्टिच मारकर आइड कर दिया ताकि हमें पता हो कि हमने कितने डिकरीज करना है ठीक है 13 इदर की है 13 इदर की सेंटर वाले जितने हमारे पास चेंज बर जाएंगे उनका हमने तू हाफ डबल कुरिशे करके और तू डबल कुरिशे से हमने उसको डिग्रीज करते जाना है ठीक है हो डाइब तू हाफ तू हाफ डबल कुरिशे डिक्रीज करते जाएंगे हम अगरा स्टिच मार्कर नहीं आ जाता जाएंगे स्टिच मार्क करके मार्क पर पहुंच जाएंगे वहां से दूबारा से हमने वही स्टेप लेने हाफ डबल कुरिशे बनाना एच नगर देखें एक स्टिचेज दोस्तों हमें बस डबल कुरुषे बना लेना है ठीक है बाकी सबको हाफ डबल कुरुषे बना के हमने यह वाला पूरा राउंड कम्प्रेट कर लेना है स्टिचे बना का कर लेना है यहां पर शिप स्टिच करके इस राउंड को बंद कर दिया तो यह देखें हमारे डिक्रीज़स और यह है हमारे ठोटीन अथाव रप्डभी और अब उसके अंदर से शिप कर देने तो आप वह देखें को हमने add offices को बंद करेंगे बाकी जतने हो गये उनको आपquito करें हैंगे क। पैरन के साथ कम्प्लीट करेंगे यह हमारे टोटल को बन गए है 11 और इधर से भी 11 काउंट करके वहां पर मस्टिश मार्कर लगा लेंगे ऐसे ठीक है अब जो हमारे पर सेंटर में बच गया है ना चेंज उन सारों को हुने एक में डिक्रीज करना है और एक में डिक्रीज नहीं करना अब चाहर के अब प्सक्रीज करें ला मं और सेकंड वालिज नहीं करें थी प्रही हो यो करेंगे चीह और शेल्यान बहुत हम ग्री आगे थेर्ड वाले 9 और शेवाले प्रहाँ देखर मूंद इस तरde क्सु नहीं लेक करेंगे ऐसके आगे फिर आमने डिग्री समय कर लिया एक और एक डिग्रीज नहीं करेंगेm I am छूच को कम्प्लेटरो ओ लेंगेर मज़ेए और फिर में ह的是 मेइश 128 करेंगे हम इस अगे पिर आम एक कंप्रीज्व करिए करने अब सारे हम ने आपकी सारे आपकी सारा हम ने 11 हाफ डबल कुरेश्याद बना कि इस रो को कुम्टीट गरने कर स्लिप स्टिच कर लेंगे और ये हमारे डमारुप वो कुंप्रीटर जाहिए, उसके बार हम अपना थर्ड रो बनाएंगे. कि इस ने, तो यहां पे आकिए, भूप में लेटा। यहां पे, हम ने इसको स्लिप स्टिच कर लिया, यहूं ठीक है यह दिखें. से इस तरह से कुछ मलें विभी भूटे कीलोग आ रही है। अब हम क्या करेंगे चेन वन कनेगे पहले हमने 13 भी कुरेशिया ते पहले हमने isol tuowCall जकर अब हम नाइन अवनM धनाइन्हाभ़ टू कुरेशिया को क हमने 4000कुरेशिया। यहां पे गधिक आखिय हैं से तो यह रही एवान भाफ डूल कूरेशिया मैं दूसरे साइट से भी जाकर नाइन हां जाए नाइन हाफ करयशिया की में काउंट कर कारे वंद चिछ मार्कर लगा लिए और सेंटर में जितने भी होंगे उनको आप हमने हम डबल कुरेशियर के साथ इसको डिक्रीज कर रहे थे अब हमने हाफ डबल कुरेशियर के साथ को डिक्रीज कर लाए ठीक है हुआ है हमेरे 9 अब छुड़ेशियर बन चुके हैं 10 9 2 3 4 5 6 7 8 9 पे जाकर लिए अब संट्र में जितने हमारे पास टीच टीचे इसको हमने डिक्रीज करने एंड हाफ ड्म कुरेशिया के साथ हुआ है के हथे लें का और जहाएं। और ऑज समय भी इस सीरी आ में और लूप हुर स्टॉघिव के उपर आ जाएंगे इन सब के अंदर से अंतर बै। परन लेरियं तो हम्ने। न .... यह हमारा सेकेंड और इस सब के अंदर से गजार लिया यह हमारा डिक्रीज हो गया इस तरीके से हम यह सारे डिक्रीज कर लेंगे दो-दो के अंदर से ठीक है हाफ डबल कुरेश यह के साथ यह देखेंगे यह हमारी लास्ट रो है डिक्रीज की ठीक है इसके बाद सिंपली डबल कुरेशिय के साथ हमने दो रह रोज बना लेनी है तो हम अब बेबी बूटी त्यार हो जाएगा लेकिन अगर आप इसको लॉंग बूटी बनाना चाहते हैं तो उसके लिए यह होगा कि कि आपने दो यह तीं यह चार इतनी आपको डिजायर होगी लेंथ अब जितना लॉंग बूटी आप बनाना चाहते हैं इतनी आप उपर इसके उपर वर्क करते जाएंगे कि स्टिच मारकर अटा दिया आपकी हमने यहां पे नाइन आप अब बना लेने हैं सब चेंज के अंदर है कि अब यह ही है मिद्धिक करके इस रो को कम्प्लीट कर लिए विजे हमारा बन गया बिब बूटी है ठीक है अगे अंसी इसको थोड़ा सा जेस्ट कर लीजिएगा बुट आतों से तो यह नहीं है यह इसके एक चमलोगा हैगी इस तरह से अगर आप यहां पी छोड़ना चाहते हैं इस सेंडल तो उपर से वह मैं आपको नेक्स्ट इंशाला वडियो में बताऊंगे कि सेंडल किस तरह से बनाया जा हमारा अगली रोह और इसमें सिंपली हमने डबल कुरिश्या कर लेना है पूरे चेंज के अंते हैं उसी हुक से ठीक है अगली रोह और इसको बना लेंगे यहां तक ठीक है यह अमारी कंप्लीट हो गी है और अगले हम लोग यहां पर आगे और इसको कंप्लीट करके और सिंपली स्लिप स्टेच करके इसको बन करतेंगे अब हमने जो इसका नेक्स्ट राउंड बनाना ना वह हमने लिटल बिट जो थोड़ा छोटा हुक होगा उससे बनाए इससे बना लूगी और वस मारा वीवी बूटी अल्मोस्ट कंप्लीट हो गया अगर आप यह बनाना चाहरा है तो जो मैंने टू रोज एंड पर बनाई है यहां तब कंप्लीट करने के लिए तो वह आप यहां पर फोर रोज बना सकते हैं ताक थोड़ा लॉंग बना सकते ह बूटी बेबी बॉइस को अच्छा लगता है क्योंकि मैंने इसके अपर थोड़े से फ्लावर्स लगाने हैं तो यह बेबी गर्स का एक्चुली तो यह बहुत लॉंग इतना अच्छा नहीं लगेगा ठीक है यहां से अपने अपना च्रट कर दिया और निडल की मदद से ह हम जो है इसको सारे को हाइड कर देंगे चुपा देंगे है मिन इसकी टेल को हमने चुपा दिया है विद दा है पॉफ निडल अग्या बैबी बूटी रेडी हो चुका है यह साइज है थ्री टू सिक्स मन्त के बेबी के लिए नेक्स्ट इंशाला आई विल टीच यू सिक्स तू नाइन मन्त अभी में पस कुछ यह रिबन फ्लावर्स है यह में इसकी पर अटेच कर दूँगी आप चाहें तो अपने मर्जी से उपर पर पर्ल्स बगारा जो चाहा रहे हैं ठीक है तो यह मैं एक एक इसकी उपर चोटी फ्लावर्स में हैं घ्लु की हल्प से सोरी लगा दूँगी इसकी उपर ठीक है आपको जो अच्छे लगती हैं आप वो अपर लगा सकती हैं यह आप आप लों को यह वीडियो अच्छी लगी होगी अगर कर नोटिफिकिशन ता कि आपको मिल जाएं सो बेल के आइकोन को प्रेस करना नहीं बोलना ठीक है जी थैंक्यू सो मुच फॉर वाचिंग अलाहाफेज कर दूपर अपको अखके लगा आपकोन के कर दोब होगी जाएं साय बहाफेज जाएं हाँ झाल